आ है है कि नमस्कार किसान भाई यूंँँ आप देख रहे हैं है अपना है अपना चैनल और EGRO उधन तो दोस्तों सुरू करते हैं दोस्तों इस वीडियो में सभी तरहां के बीजों के बारे में बताएंगे कौन सा अच्छा उत्पदन देता है कौन सी विराइटी अच्छी रहती हैं दोस्तों मटर का अगर आप खेती करते हैं तो एडवन्ट कमपनी का जियस टेन विराइटी को चुने यहां बहुत ही बढ़ियां विराइटी है बहुत ही कम समय में आने वाली विराइटी है साथ दिनों में आपको यह फश्ट आर्वेस्टिंग दे देती है दोस्तों बहुत ही बढ़ियां विराइटी है दोस्तों अगर आप टामटर के खेती करते हैं तो दोस्तों सेमिनीच कमपनी का अभिलाश टामटर को चुने यहां बहुत बढ़ियां विराइटी है यहां अ कमपनी का गिरजा और माधूरी को बहुती अच्छी एन दोनों में से Mamoo कोई सी वी आप चुन सकते हो बहुत रियां बड़ियाबार्ट कर दोचा कंपनी का बहुत सारी वरायटी है गंच topics कर दोंसरे से कंपके सब्सक्राइब करतें आप बिंड़ी का 35,46 बैसे Pioneer Company का बहुत सारे वीराइटिय आती हैं आप इन में से कोईसी को भी एक अच्छी वीराइटिय को चुन सकते हैं दोस्तो अगर आप कम समय में सरसों की खेती अगर करना चाते हैं तो आप Pioneer Company का 35 जो आता है वह बहुत बढ़िया विराइटी है इसको भी आप लगा सकते हैं लंबे समय तक फल को देख दोस्तों अगर आप मूली की खेती करते हो तो सेजेंटा कमपणी का आती है वो बहुत बढ़िया वेराइटी है इसको आप लगा सकते हो दोस्तों अगर आप गिल्खी की खेती करना पसंद करते हो तो आपको बहुत ही बढ़िया वेराइटी के बा तो आप BSF Company का नंदिता वेराइटी आती है बहुत ही बढ़िया वेराइटी है यह आपको बहुत ही अच्छा उत्पदन देखने को मिलेगा दोस्तो इसका फस्ट अर्वेस्टिंग आपको 55-60 दिनों में देखने को मिलेगा दोस्तो अगर आप करेले की खेती करना पसंद करत है हाइवेच कंपणी की राशी सीट की बहुत ही बढ़िया वेराइटी है आप इसको गर्मी कट समय में लगा सकते हैं आपको बहुत ही अच्छा उत्पदन देखने को मिलेगा यह को बहुत ही बारे में आपको बताता हूं वी एन और कंपनी का जो आकास आता है बहुत ही बढ़िया विराइट ही है